है लो गाइज वालकम टु अनने वीडियो आज लास्ट दिर है तो फाइनल डिसीजन क्या होना चाहिए चले वीडियो को स्टाट किरते हैं तो गाजी जो आईपयो है ट्वेंटी फॉपेंट इसिक्स को आज के दिन क्लोज किया जा रहा है श्ट्टेंट पॉटी पॉंट सब्सक्राइब को एसे एसे में पिलिस्टेट किया रहा है ठाटे थ्री तु थाटी फाइफ़ पॉपीज पर सियर के प्राइज बैंड फोर थाजुन सियर्स की लॉट साइज जी वाइयर कैपिटल अडवाइजर प्राइवेट लिमिटेड लीड मैंजर मास्सिला से राज स्टॉक ब्रोकिंग इसके मार्केट में कर है प्रोमोटर होल्डिंग प्री इशू 92.48 परशन का एंगर इंवेश्टर से 4.21 के रोड का फंड्रेज कर चुका है अगर हम इसके सब्सक्रिप्शन देखेंगे तो बहुत इस्ट्रॉंग सब्सक्राइब है क्यू आइब सब्सक्रिप्शन है अगर हम इसके जीएंपी की बात करें तो 45 रुपीच का और 128 परशन की लिस्टिंग मिलने के चांज है जितना इसका प्राइस प्राइस बैंड है उसके जीएंपी ट्रेंड करें इसके बहुत इस्ट्रॉंग डेब्यू करेगा 128 परशन की पॉफिट आ सब्सक्राइस का यह है दो बि iniciस रटीकल से फस्ट्रेल इंजिनरिंग सॉ सॉलूचन सकेंड है और इसमें सलुचन स में का इस कंपनी कंसलितिंग कर टेकनिकल सर्विसेंड करता है शिस्टेम लेवल उलेक्रोनिक दिजाइनलेव乐ल्रॉनिक लेग डिजाइन चिप एप engineering solutions में प्रोवाइड करती है और यहां पर कंपनी जो प्रोडक्ट सर्विसेज जो है प्रोड़क्ट सर्विसेज जो है इसको प्रोवाइड करती है जिसके कारण जो एजिंग transmission infrastructure होता है उसके capacity को maximize कर सके प्लस जो intermittent generation जो होता renewable energy sources से इसका मतलब कि जो increasing जो हो रहा है उसको manage कर सके और smart technologies का deploy कर सके जिसके कारण जो transmission investment decision जो होता है उसको complexity add कर सके और यहां पर अरौंड से ज्यादे इसके पास company के पास इंजिनियर्स और प्रोफेशनल्स है यहां पर financial record देखिए तो 21 में 28.3 करोड का revenue 32 lakh का profit है 22 में 29.8 करोड का revenue 64 lakh का profit है 23 में 68.2 करोड का revenue 5.5 करोड का profit है तो यहां पर October के महिने में अगर देखिए तो यहां पर जो है around 7 months में 21 करोड का revenue और 2.6 करोड का profit है तो guys company का financial है करना हम देखेंगे तो guys देखेंगे पास्ट में losses देखने को मिल चुका है 21 में 23 से company को जो है 23 के बाद से sudden boost देखने को मिला जो कि future में sustainability को लेकर concern की rate कर रही है doubt की rate कर रहा है कुछ risky points भी है तो risky points क्या आए गाई की business जो है consumer preferences का constantly change होती है जिसके करन गाई जिसके बिजनस को impact कर सकता है प्लस इसका success भी dependent है नए टूल्स डिजाइन solutions और सर्विसेस के development पर अगर यह इस पर ability पर जिसको अगर यह टाइम डेड नहीं करती तो गाई इसके वेशे कंपनी के business को impact कर सकता है प्लस negative cash flow past में देखने को मिल चुका है अगर यह जो effective manner में effective manner में अगर यह inventory को manage करने सकती है प्लस कुछ unsecured loans है जो कि कभी भी anytime recall किया जा सकता है जिसके कारण भी impact पर सकता है objective क्या है तो working capital government को funding चाहती है जनरल corporate purpose की आईपो लाए गया देखिए यहाँ पे custom built technology solutions में जो है only price रखा गया तो अगर आप इसको medium long term की investment करना चाहते हैं आप अप्लाई कर सकते है लास्ट डे है decision लेने का गाईज और बहुत ही strong listing मिलने जा रही है allotment के chances बहुत rare होंगे लेकिन जिनको भी allotment हो गाईज बहुत ज्यादा लखी होंगी कि बहुत ही strong इसके gmp trend कर यह listing मिलने जा रही है तो अब हम लोग जो है वीडियो को ही प्रेंट करते हैं अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पुछे मिलते हैं एक्स रोड़ों में डिल दें बाई बाई